हमारे हिंदू धर्म में गाय को माता कहा जाता है और कई जगहों पर गाय माता की पूजा की जाती है। गाय माता के शरीर में कई करोड़ों देवी देवताओं का वास होता है। इस वजह से गाय माता की पूजा करने से हमें समस्त देवी देवताओं का आशीर्वाद एक साथ मिलता है। दर्शकों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गाय माता को एक रोटी खिलाने से कौन सा फल मिलता है, गाय माता का वह कौन सा अंग है जिसे सिर्फ स्पर्श करने से व्यक्ति के सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं, और जो व्यक्ति गायों को दुख देता है उन्हें मारता पीटता है उसे कौन सा दंड मिलता है, और किस कारण से गाय माता ने क्रोधित होकर समस्त स्त्रियों को श्राप दे दिया था, जिस श्राप को स्त्रियां आज भी भोग रही हैं। दर्शकों, आपका ज्यादा समय नष्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दर्शकों, एक बार भगवान भोलेनाथ कैलाश पर्वत पर विराजमान थे, तभी अचानक से देवर्षि नारद जी नारायण नारायण का जाप करते हुए उनके पास आकर रुक जाते हैं और भगवान शिव जी को प्रणाम करते हैं। तब भगवान शिव जी देवर्षि नारद जी से कहते हैं, कहिए नारद जी, आप किस प्रयोजन से यूं अचानक ही पधारे हैं? तब देवर्षि नारद जी कहते हैं, हे जगत के कर्ता धर्ता, आप तो त्रिकालदर्शी हैं, आपको तो मेरे आने का उद्देश्य पता ही है कि मैं आपके पास क्यों आया हूं, लेकिन आप फिर भी यह प्रश्न कर रहे हैं। तब भगवान भोलेनाथ कहते हैं, हे देवर्षि नारद जी, हम आपकी दुविधा को समझते हैं, आप बिल्कुल निश्चिंत होकर हमें अपने प्रश्नों को पूछिए, आपको आपके प्रश्नों का उत्तर अवश्य देंगे। तब देवर्षि नारद जी कहते हैं, हे प्रभु, आज मैंने पृथ्वी लोक का भ्रमण करते हुए देखा कि कुछ लोग गौ माताओं की पूजा कर रहे थे, उन्हें रोटियां खिला रहे थे, उनकी सेवा कर रहे थे। मित्रों, नारद जी कहते हैं, हे प्रभु, मैं गायों को रोटियां खिलाने का महत्व जानना चाहता हूं, और जो व्यक्ति गायों की सेवा करता है, उनकी पूजा करता है, उन्हें कौन सा फल मिलता है? हे प्रभु, गाय का वह कौन सा अंग है जिसे सिर्फ स्पर्श करने से सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं? मित्रों, देवर्षि नारद जी आगे कहते हैं, वहीं दूसरी तरफ मैंने देखा कि कुछ लोग गाय माताओं पर अत्याचार कर रहे थे, उन्हें कष्ट दे रहे थे। हे प्रभु, मनुष्य इन बेजुबान जानवरों पर, गाय माताओं पर ऐसा अत्याचार क्यों करते हैं? उन्हें ऐसा करने पर कौन सा दंड मिलता है? और वह कौन सा ऐसा श्राप था जो गाय माता ने समस्त स्त्रियों को दिया था, जिसे कलयुग की समस्त स्त्रियां भोग रही हैं? मेरी यह जानने की तीव्र इच्छा हो रही है। तब भगवान शिव जी मुस्कुराते हुए देवर्षि नारद जी से कहते हैं, हे नारायण भक्त नारद जी, आपके यह सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपने इन सभी प्रश्नों को पूछकर पूरे ब्रह्मांड का उद्धार कर दिया है। लेकिन मैं आपको आपके इन प्रश्नों का उत्तर देने से पहले आपको एक अत्यंत ज्ञानवर्धक कहानी सुनाना चाहता हूं।
फिर भगवान शिव जी कहानी सुनाने लगते हैं और कहते हैं, हे देवर्ष नारद, किसी समय की बात है, अवंतीपुर नामक नगर में सुरेश नाम का एक धनवान सेठ रहता था। वह प्रतिदिन ईश्वर की पूजा आराधना करता था। उसके जीवन में कोई दुख दर्द नहीं था। वह सुखपूर्वक से अपने जीवन का निर्वाहन कर रहा था। लेकिन कहते हैं ना कि बिना सुख और दुख का मनुष्य बिना जल के मछली के समान होता है। इसलिए मनुष्यों के जीवन में सुख के साथ दुख का आगमन होना ही चाहिए। उस सेठ के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ था। उसके जीवन में सिर्फ एक ही दुख था कि उसको अभी तक संतान प्राप्ति का सुख नहीं मिला था। इस वजह से वह बहुत ही दुखी रहता था। उसने अपनी पत्नी को पता नहीं कितने वेदों और हकीमों को दिखा दिया था, लेकिन उसे संतान की प्राप्ति नहीं हो रही थी। एक दिन गोपेश अपने किसी कार्य से किसी नगर की तरफ जा रहा था। तब उसने देखा कि एक तपस्वी महात्मा जी अपने अपनी साधना में लीन है। तब सुरेश उन महात्मा जी के पास रुक जाता है। कुछ देर ऐसे ही बैठने के बाद वे तपस्वी महात्मा जी अपनी आंखें खोलते हैं। तो सुरेश नाम का सेठ उन महात्मा जी से कहता है, हे विप्रवल, मैं अपने जीवन से बहुत ही परेशान हूं, कृपया आप मुझे इस कष्ट से निजात पहुंचाए। तब वे महात्मा जी उस सुरेश नाम के सेठ से कहते हैं, हे मानव, तुझे किस बात का कष्ट है? तू तो बहुत ही धनवान लग रहा है, लगता नहीं है कि तुझे कोई कष्ट भी होगा। फिर सुरेश बड़े ही दुखी भाव से कहता है, हे त्रिकालदर्शी, मेरे जीवन में केवल एक ही दुख है और वह यह है कि मेरे विवाह को कई वर्ष हो चुके हैं, लेकिन अभी तक मुझे संतान की प्राप्ति नहीं हुई है। हे महाराज, मुझे यह बताने का कष्ट करें कि मुझे संतान की प्राप्ति क्यों नहीं हो रही है, और आप कृपया करके मुझे संतान प्राप्ति का कोई उपाय भी बताएं जिसे करने के बाद मुझे संतान का सुख मिल सके। तब वे महात्मा जी अपनी अंतर्मन की शक्ति से उस गोपेश नाम के सेठ के जीवन में घटित सभी घटनाओं को देख लेते हैं और क्रोध में उस सेठ से कहते हैं, अरे मूर्ख मानव, तूने एक घोर पाप किया है, याद है ना तुझे? तू जब किसी नगर को जा रहा था तब एक वृक्ष के पास एक गाय अपने बछड़े के पास भूख प्यास से तड़प रही थी। तब तूने ना तो उस गाय को भोजन करवाया और ना ही तूने उस गाय को प्रणाम किया था। उस गाय ने तुझसे सहायता भी मांगी थी, लेकिन तूने उस दिन उस गाय माता की पुकार को सुनकर भी नजरअंदाज कर दिया था और तेरी इसी उदंड को देखकर उस गाय ने तुझे संतान ना होने का श्राप दे दिया था। इस प्रकार से उन महात्मा जी ने उस सुरेश सेठ को उसके पापों के बारे में बता दिया। तब वह सेठ रोते हुए कहता है, हे भगवान, मुझसे इतना बड़ा पाप कैसे हो गया? मुझे अपने आप से घृणा हो रही है। मेरी वजह से एक गाय और उसके बछड़े को दुख सहना पड़ा। फिर वह सेठ महात्मा जी कहता है, हे महाराज, आप मुझे इसका कोई उपाय बताएं जिसे करने के बाद मुझे मेरे पापों से मुक्ति मिल सके।
फिर वे महात्मा जी उस सेठ से कहते हैं, हे सुरेश, तुम दुखी मत हो। इसका उपाय यह है कि तुम मेरे आश्रम के समीप रहने वाली कालिंदी नाम की गाय की सेवा करो, उसकी पूजा आराधना करो, वह तुमको अवश्य ही पुत्र का आशीर्वाद देगी। फिर वे महात्मा जी उस सेठ को एक मंत्र जाप करने के लिए कहते हैं। इसके अलावा यह भी समझाते हैं कि हे सेठ, तुमको इस मंत्र का जाप करना है। अगर पहली ही बार के मंत्र का जाप करने से वह कालिंदी नाम की गाय तुम्हारे पास आ जाती है तो तुम्हें पुत्र की प्राप्ति अवश्य होगी। तब वह सेठ उस मंत्र का जाप करने लगता है। उसके पहली ही बार के मंत्र का जाप करते ही वह कालिंदी नाम की गाय उस आश्रम में उस सेठ के पास आने लगती है। उस गाय को आता देखकर वे महात्मा जी बोले, हे सेठ, तू देख, तेरे केवल एक बार ही मंत्र का जाप करने से यह कालिंदी नाम की गाय स्वयं चलकर तुम्हारे पास आ रही है। तू बहुत ही भाग्यशाली है। यह गाय निश्चित ही तेरे सभी दुखों को दूर कर देगी। फिर वह गोपेश नाम का सेठ उन महात्मा जी को प्रणाम करके उस कालिंदी नाम की गाय को अपने साथ अपने घर ले जाता है और अपनी पत्नी से कहता है, हे भाग्यवान, हमें संतान के लिए इस कालिंदी नाम की गाय की सेवा करनी है। फिर अगले दिन सुबह होते ही उस सेठ की पत्नी उस गाय माता की पूजा करती है, उसे कुछ रोटियां खिलाती है। फिर वह सेठ उस गाय को चराने के लिए वन में लेकर चला जाता है और उस वन में पहुंचकर वह सेठ उस गाय को हरी हरी घास खिलाने लगता है। और जब वह कालिंदी नाम की गाय किसी वृक्ष के नीचे विश्राम करने के लिए बैठती है तो वह सेठ भी उसके साथ बैठ जाता है और विश्राम करने लगता है। फिर वह सेठ उस गाय के शरीर पर बैठी हुई मच्छर मक्खियों को हटाने लगता है और अपने हाथों से उसके मस्तक को सहलाने लगता है। इस प्रकार से उस सेठ को उस गाय की सेवा करते हुए जब शाम हो जाती है तो वह सेठ उस गाय के साथ अपने घर लौट आता है। घर पहुंचते ही वह गाय जब अपने खुर से धूल उड़ाती है तो गोपेश का शरीर पवित्र हो जाता है और उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। फिर वह गाय उस सेठ की पत्नी की पूजा को स्वीकार कर लेती है और गोपेश की पत्नी पर अपनी दृष्टि डालकर उसके सभी दोष समाप्त कर देती है। गाय की दृष्टि पड़ते ही उस सेठ की पत्नी पवित्र हो जाती है। इस प्रकार से उस सुरेश नाम के सेठ को उस कालिंदी नाम की गाय की सेवा करते हुए 28 दिन बीत जाते हैं। फिर 29वें दिन जब सुरेश उस गाय को लेकर वन में चला जाता है और उस वन में पहुंचकर वह गाय वन के बीच में चली जाती है, जहां पर कई सारे पेड़ पौधे, झाड़ियां और बड़ी बड़ी घास थीं। वह गाय एक झाड़ी के पीछे छिपकर घास चरने लगती है। इतने में ही एक शेर पीछे से आकर उस कालिंदी नाम की गाय को बलपूर्वक दबोच लेता है। गोपेश को उस शेर के आने की आहट तक नहीं होती है।
उस शेर के कसकर दबोचे होने के कारण वह कालिंदी नाम की गाय दर्द भरे स्वर में जोर से बोलने लगती है, हे सेठ मेरी रक्षा करो, हे सेठ मेरी रक्षा करो। और जैसे ही गोपेश उस गाय की आवाज सुनता है वैसे ही वह दौड़ता हुआ उस गाय के पास पहुंच जाता है और वह देखता है कि एक खूंखार शेर ने कालिंदी नाम की गाय को बलपूर्वक दबोच रखा है। इस वजह से उस गाय के आंखों से आंसुओं की धारा बह रही है। तो गोपेश बहुत ही दुखी हो जाता है और उस शेर से कहता है, हे मृगराज, कृपया आप इस गाय को ना मारे। यह गाय एक बहुत ही तपस्वी महात्मा जी ने मुझे मेरे सभी मनोरथ को पूर्ण करने के लिए दी है। कृपया आप इसकी हत्या ना करें, क्योंकि इसकी हत्या करने पर तुम्हें महापाप लगेगा और इसका एक छोटा बछड़ा भी है जो घर पर इसका इंतजार कर रहा है। उन महात्मा जी ने मुझे इस गाय की रक्षा और सेवा करने का आदेश दिया है। मैं इस गाय को मरने के लिए छोड़कर नहीं जा सकता। तुम भगवान शिव के सेवक हो, इसीलिए तुम्हारे हाथ से इस गाय को छुड़ाना मेरे लिए असंभव है। इसीलिए हे मृगराज, मेरी आपसे विनती है कि आप इस गाय को छोड़ दीजिए। इसके बदले में मैं अपने आप को अपना पूरा शरीर समर्पित करता हूं। आप मुझे खाकर अपनी भूख शांत कर लीजिए और इससे उन महात्मा जी के आदेश का पालन भी हो जाएगा। मेरे द्वारा गाय की रक्षा भी हो जाएगी। साथ ही साथ गाय माता की रक्षा के लिए प्राण त्यागने से मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो जाएगी। इतना कहकर वह सेठ शेर के सामने हाथ जोड़कर और आंखें बंद करके बैठ जाता है। फिर अचानक से उस सेठ के कानों में एक स्वर सुनाई देने लगता है कि हे पुत्र, उठो, मैं तुम्हारी सेवा से बहुत ही प्रसन्न हूं। यह सुनकर सुरेश उठकर खड़ा हो जाता है और वह अपने सामने उस गाय को देखता है और मन में सोचते हुए कहता है, वह शेर कहीं दिखाई नहीं दे रहा है जिसने आपको बलपूर्वक दबोच रखा था। तब वह दिव्य गाय माता सुरेश से कहने लगती, हे पुत्र, मैंने ही अपनी माया से शेर का रूप धारण कर लिया था। मैं तुम्हारी परीक्षा लेना चाहती थी। मैं देखना चाहती थी कि संकट में पड़ने पर तुम अपने प्राण को बचाते हो या फिर मेरे प्राण को। तुम मेरी परीक्षा में सफल हो गए। तुम मेरे प्राणों की रक्षा के लिए अपने प्राण संकट में डालने के लिए तैयार हो गए थे। इसीलिए मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हूं। हे पुत्र, अब तुम मुझसे वरदान मांगो। तुम्हें कौन सा वरदान चाहिए वह कहो, मैं अवश्य ही तुम्हारी उस मनोकामना को पूर्ण करूंगी। तब वह सेठ कहता है, हे गौ माता, मेरी केवल एक मनोकामना यह है कि कृपया आप मुझे संतान प्राप्ति का सुख प्रदान कीजिए। तब गाय माता ने कहा, हे पुत्र, तुम्हें बहुत ही गुणवान और शक्तिशाली पुत्र प्राप्त होगा। फिर शाम हो जाती है और अपने घर को लौट आते हैं और अगले दिन वे दोनों उन महात्मा जी के पास पहुंच जाते हैं। तब वे महात्मा जी उन दोनों की खुश देखकर कहने लगते हैं, हे सेठ, अब यह गाय तुम दोनों से बहुत ही प्रसन्न है। अब तुम्हारी सभी मनोकामनाएं अवश्य ही पूर्ण हो जाएंगी।
दर्शकों, भगवान शिव जी कहते हैं, हे देवर्षि नारद जी, जो भी मनुष्य गाय की सेवा करता है उसे भोजन खिलाता है, उसकी पूजा आराधना करता है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। और जो भी व्यक्ति गाय की रक्षा करता है वह कभी भी गरीब नहीं रहता है और मृत्यु के बाद उस व्यक्ति को सीधा स्वर्ग की प्राप्ति होती है और उस व्यक्ति को भगवान भोलेनाथ के साक्षात दर्शन प्राप्त करने का सौभाग्य मिलता है। जो भी व्यक्ति श्रद्धापूर्वक गाय का दूध पीता है उसे कोई बीमारी नहीं होती है और जो व्यक्ति गाय की पीठ को स्पर्श करता है उसके सभी पाप तुरंत ही नष्ट हो जाते हैं। जो व्यक्ति गाय को एक रोटी खिलाता है वह व्यक्ति नरक की वैतरणी नदी को गाय की पूंछ पकड़कर पार कर लेता। इतना करने से ही मनुष्य सभी ऐश्वर्य और यश को प्राप्त कर लेता है। वह व्यक्ति कभी भी गरीब नहीं रहता है। अतः हमें गाय माताओं की सेवा आराधना अवश्य करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से मनुष्य को सात पीढ़ियों तक मनुष्य योनि में जन्म लेने का सुख प्राप्त होता है। गाय माताओं की सेवा करने वाला व्यक्ति रंक से राजा भी बन सकता है। दर्शकों, भगवान शिव जी कहते हैं, हे देवर्षि नारद जी, आपके पहले प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा और आपका दूसरा प्रश्न यह था कि जो व्यक्ति गायों को मारता पीटता है उन्हें कौन सा दंड मिलता है। तो मैं आपको बता दूं कि उन व्यक्तियों को ऐसा करने पर सीधा नरक की प्राप्ति होती है और ऐसे व्यक्तियों को स्वर्ग और नरक के देवता यमराज जी कई वर्षों तक कुंभी पाक नरक में डालकर खोलते हुए तेल के घड़े में पकाते हैं। इसके बाद भगवान शिव जी नारद जी से कहते हैं, हे देवर्षि नारद जी, अब तो आपको आपके प्रश्नों के उत्तर मिल ही गए होंगे। तब देवर्षि नारद जी कहते हैं, हे प्रभु, आपने मुझे मेरे एक प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है कि गाय माता ने समस्त स्त्रियों को वह कौन सा श्राप दिया था जिसे आज भी स्त्रियां भोग रही हैं। फिर देवर्षि नारद जी की बातों को सुनकर भगवान शिव जी कहते हैं, हे देवर्षि नारद जी, एक बार गाय माता ने क्रोध में आकर समस्त स्त्री जाति को एक भयानक श्राप दे दिया था। उस दिन से समस्त स्त्रियों के बच्चे पैदा होते ही अपने पैरों पर चलने की प्रक्रिया वहीं पर रुक गई थी और गाय माता के श्राप के कारण कलयुग में स्त्रियों के बच्चे कम से कम दस महीने के बाद ही अपने पैरों पर खड़े हो पाते हैं और गायों के बच्चे उसी दिन से पैदा होते ही अपने पैरों पर चलने लगते हैं। भगवान शिव जी कहते हैं, हे देवर्षि नारद जी, अब तो आपको आपके सभी प्रश्नों के उत्तर मिल ही गए होंगे। तब देवर्षि नारद जी कहते हैं कि हे प्रभु, अब मुझे मेरे सभी प्रश्नों के उत्तर मिल गए हैं और आपने मुझे बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान दिया है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि मैं इस ज्ञान का विस्तार पूरे देवलोक में अवश्य करूं।